हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। फ्रेंड्स, एक और नई जानकारी के सामने हो गई, साथ हो गई हूँ आपके सामने हाजिर। फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं हल्दी की, जिसे हम Turmeric भी कहते हैं। हल्दी एक ऐसा मसाला है जिसे हम कई सब्जियों में डालकर, दालों में डालकर, कई सूप में डालकर और भी कई चीज़ों में डालकर इसका मतलब इसको डाइट में शामिल करते हैं, यानी कि इसे खाते हैं किसी न किसी रूप में। ज़्यादातर हम इसे पाउडर फॉर्म में ही यूज़ करते हैं। कच्ची हल्दी की गांठ को हम इस्तेमाल करते हैं, लेकिन पेस्ट के रूप में। हल्दी का शानदार पीला रंग होता है ना जो, उसे हम भारत का केसर भी कहते हैं। बहुत ही बढ़िया कलर होता है हल्दी का। फ्रेंड्स, कई व्यंजनों में हम इसका इस्तेमाल करते हैं। इसमें इतने पोषक तत्व पाए जाते हैं फ्रेंड्स, जो हमारे शरीर की कमियों को करते हैं पूरा। इसमें पोटेशियम होता है, आयरन होता है, magnesium, zinc, protein, vitamin C, vitamin B six, carbohydrate, copper और भी कई इसमें पोषक तत्व पाए जाते हैं। फ्रेंड्स, हल्दी में इतने औषधीय गुण हैं, सबके बारे में तो बताना मुश्किल है, लेकिन कुछ चीज़ों के बारे में आपको ज़रूर जानकारी दूंगी। फ्रेंड्स, ये सूजन को कम करते हैं, रोगाणुरोधी होते हैं, कोलेस्ट्रॉल कम करने वाली इसमें पावर होती है, ब्लड शुगर को भी कंट्रोल में रखती है ये हल्दी। एंटीऑक्सीडेंट जैसे गुण पाए जाते हैं फ्रेंड्स इसमें। शरीर में खून के थक्कों को जमने बिल्कुल नहीं देती, कैंसर को रोकने की भी ताकत है इसमें। हल्दी में antioxidant, anti diabetic, anti platelet और कोलेस्ट्रॉल कम करने वाली गतिविधियों के कारण हमारे हार्ट को बिल्कुल सुरक्षित रखती है। हमारी त्वचा के लिए भी हेल्पफुल है। खून को साफ करने और पोषण देने में हल्दी मददगार होती है, जिसकी वजह से हमारी स्किन हेल्दी रहती है, शाइन करती है। एंटीसेप्टिक गुण होने के कारण हमारे फेस पर मुहासे, पिंपल्स बिल्कुल भी नहीं आने देती। हमारी हमारी त्वचा को रोगों से बचाती है। हल्दी हमारे शरीर में विषैले पदार्थों को ख़त्म करने में भी सहायक होती है। हल्दी में कुछ ऐसे गुण पाए जाते हैं जो विष से निपटने और खून की शुद्धिकरण में भी ये कारगर साबित हुई है। हल्दी में एंटीवायरल गुण भी पाए जाते हैं फ्रेंड्स। अभी मैं आपको एक चाय बताऊंगी इसकी, अगर उसका सेवन आप करते हैं ना तो ये सभी प्रॉब्लम्स बिल्कुल जड़ से ख़त्म होने वाली हैं। आँखों के लिए भी बहुत बेस्ट है, दांतों के लिए भी बहुत बेस्ट है। हल्दी हमारे पाचन तंत्र को भी बिल्कुल हेल्दी रखती है। हल्दी में मौजूद करक्यूमिन सूजन को कम करने में काम करता है फ्रेंड्स। हल्दी को एंटी कैंसर गुण इसे लीवर के लिए फ़ायदेमंद बनाते हैं। सेवन इसका सही मात्रा में होना चाहिए। तो चलिए बनाते हैं फटाफट से हल्दी वाली चाय। फ्लेम ऑन कर दी है मैंने, पैन रख दिया, डाल दिया एक कप पानी।
अब साथ में ही डालेंगे इसमें हम वन फोर्थ चम्मच हल्दी, हल्दी पाउडर यानी कि Turmeric पाउडर। इसे हमें अच्छी तरह से उबालना है फ्रेंड्स। अगर इस चाय को आप सुबह पीते हैं तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी फ्रेंड्स, कोई भी। डायबिटीज़ के लिए भी ये बहुत बेस्ट है। अब मैं इसमें डालूंगी दो चुटकी दालचीनी का पाउडर। आप स्टिक भी डाल सकते हैं, दालचीनी की स्टिक भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने पाउडर रखा हुआ है क्योंकि मैंने उसकी आपको जानकारी भी दी हुई है। आप उस वीडियो को देखिए, आपको पता लगेगा कि दालचीनी में भी कितने पोषक तत्व होते हैं, कितने औषधीय गुण हैं जो हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है। अब इसे हमें अच्छी तरह से उबालना है फ्रेंड्स। तो देखिए, जो हल्दी का करक्यूमिन की जो तासीर होती है ना, वो गर्म होती है, जिससे हमें दस्त लग जा, लग सकते हैं, पाचन में प्रॉब्लम आ सकती है और भी कई समस्याएं हो सकती है। तो ज़्यादा से ज़्यादा इसे ना लें, कम से कम हम इसकी मात्रा एक से चार या पाँच ग्राम तक डेली कर सकते हैं, इससे अधिक नहीं। तो देखिए, अगर उचित मात्रा में आप किसी भी चीज़ का सेवन करेंगे ना तो आपको फ़ायदा देगी, अगर अनुचित रूप में आप उसका इस्तेमाल करेंगे तो वो आपको नुकसान भी दे सकती है। तो हल्दी और दालचीनी को मैंने अच्छी तरह से पानी में उबाल लिया है, तो इसको हल्का सा ठंडा होने देते हैं और डालते हैं इसे कप में, जिसमें भी आप डालकर चाय को पीना चाहते हैं ना, ये हल्दी वाली चाय को आप उसमें डाल लीजिए। तो देखिए, मैंने इसको कप में डाल दिया है। अब इसमें डालेंगे आधा नींबू का रस। फ्रेंड्स देखिए, मैं तो इसी तरह से चाय बनाकर पीती हूँ मॉर्निंग में। आप इसे थोड़ा सा और टेस्टी बनाना चाहते हैं ना तो इसमें आधा से एक चम्मच शहद का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या आप मिश्री को पीस कर इसमें डाल सकते हैं, पर थोड़ा गुनगुना होने पर, एकदम से गर्म चाय में मत डालिएगा, थोड़ी सी गुनगुनी हो जाता है ना जब चाय, उसके उस समय आप इसमें शहद और या मिश्री डाल सकते हैं। तो आप इस चाय का सेवन कीजिए, कभी कोई बीमारी आपके नज़दीक नहीं आएगी। बस मैं कहती हूँ, हल्दी एक और गुण अनेक। तो कैसी लगी आपको मेरी ये जानकारी? अगर अच्छी लगी है फ्रेंड्स तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलती हूँ एक और नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।